Welcome to my channel दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि इस गर्मी के मौसम में भी किस प्रकार से हम अपने hybridrose के अंदर इसी प्रकार से बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो से जुड़े रहना और लास्ट तक देखना कि किस प्रकार से हम कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ करते हुए हम अपने पौधे से इस प्रकार से बहुत सारे फूल प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं इस समय मेरे पौधे पर कुछ कलियां आई हुई हैं और इसके अंदर जो शूट्स भी हैं वो भी निकल रही हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा फूल इस पर नहीं है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा फर्टिलाइज़र इसके लिए यूज़ करें और किस प्रकार से फूल को जब वो लगभग सूखने को हो जाए, 10 से 15 दिन तक हमारा फूल जो hybridrose होता है वो खिलता है, तो उसको हमने जब वो लगभग सूखने को हो जाए तो लगभग 2 इंच नीचे से हमने काट देना चाहिए, जहाँ से कि दूसरी पत्तियाँ निकलनी शुरू हो जाती हैं वहाँ से हमने इसको काट देना चाहिए। अभी जो आप पौधा देख रहे हैं आप सोचेंगे ये खरपतवार है, लेकिन ये खरपतवार नहीं है, ये हमारे पौधे के लिए एक बहुत ही अच्छी खाद का सोर्स है। इससे हम किस प्रकार से बहुत अच्छी खाद बनाएंगे वो आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। हमारे एरिया में इसको jantar कहते हैं, तो इसको हम अपने नज़दीकी किसी भी खाद बीज की दुकान से jantar का बीज ला सकते हैं और अपने घर पर ही इसको उगा करके जब कम से कम ये एक महीने का हो जाए उगे हुए, तो उस समय इसको इस तरह से, जैसे मैं उखाड़ रहा हूँ इस तरह से उखाड़ लें और उसके बाद जो फर्टिलाइज़र आज मैं बनाऊंगा उसी प्रकार से आप भी इसको बना करके अपने पौधे के लिए यूज़ कर सकते हैं। हमारे एरिया में तो इसको jantar ही कहते हैं, आपके एरिया में क्या कहते हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। सिर्फ अपने होम गार्डन के लिए ही नहीं, हम अपने खेतों में भी इस प्रकार का खाद जो है उसका प्रयोग करते हैं। लगभग इसको हम क्या करते हैं कि जब हमें फसल लेनी होती है उससे पहले लगभग 1 से 1.5 महीने के लिए jantar का बीज अपने खेतों के अंदर हम बो देते हैं और लगभग 1.5 महीने के बाद जब ये हो जाता है लगभग 2 से 3 फीट का, तो इसको हम अपने ट्रैक्टर से खेतों के अंदर ट्रैक्टर चला करके इसको बहा देते हैं और ये हमारी मिट्टी के अंदर मिल करके हमारे पौधों के लिए, हमारी फसल के लिए अच्छी खाद का एक तरह से सोर्स होता है। तो आज इसी से मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से हम इसका फर्टिलाइज़र तैयार करेंगे। मई का महीना शुरू हो चुका है तो गर्मी बहुत ज़्यादा है इन दिनों, तो आज हम लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाएंगे। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको उखाड़ लिया मैंने और इसको फिर छोटे-छोटे टुकड़ों के अंदर कैंची की सहायता से काट सकते हैं या चाकू की सहायता से काट सकते हैं या हम अपने हाथों से भी इसको छोटा-छोटा तोड़ सकते हैं। इसके लिए हम एक कुंडी का प्रयोग आज मैं कर रहा हूँ। आप इसको मिक्सर के अंदर भी बना सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं कुंडी के अंदर ही इसको ईजिली बना सकता हूँ तो मैं आपको दिखाऊंगी किस प्रकार से हम इसको बनाएंगे। इसके अंदर मैंने इसको छोटा-छोटा काट के डाल लिया। अब इसके अंदर थोड़ा सा हमने पानी मिक्स कर लिया और अब क्या करेंगे, इसको हम इस कुंडी के अंदर अच्छे से इस सोटे की सहायता से रगड़ लेंगे। जैसे हम चटनी बनाते हैं उसी प्रकार से हम इसको पूरी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो इसको मिक्सर के अंदर भी आप बना सकते हैं।
तो इसको इसी प्रकार से रगड़ते हुए हम अच्छा फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र हमारे पौधे की जो ग्रोथ को बहुत ही फास्ट कर देगा, वो फर्टिलाइज़र हमारा रेडी हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं किस प्रकार से मैंने इसको पूरी तरह से रगड़ दिया है, इसकी चटनी की तरह इसको एक तरह से पूरा लिक्विड फर्टिलाइज़र ये हमारा लगभग रेडी हो चुका है। और मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से अगर थोड़ा बहुत बचा हुआ, देखो थोड़ी सी जड़ें सी इसके अंदर बची हुई हैं, हल्की सी टहनियाँ सी, तो मैं थोड़ा सा इसको और रगड़ देता हूँ। इस खाद को हम हरी खाद के नाम से जानते हैं और ये हरी खाद होने के साथ साथ लिक्विड फर्टिलाइज़र हमारा रेडी है। तो इसके अंदर हम जानेंगे किस प्रकार से बहुत सारे मिनरल्स, फास्फोरस, विटामिन, कैल्शियम सभी कुछ इसके अंदर जो कि एक पौधे को ग्रोथ करने के लिए चाहिए होता है, वो सभी के सभी पोषक तत्व इसे हमारे पौधे को मिल जाएंगे। और ये हमारा लिक्विड फर्टिलाइज़र लगभग रेडी हो गया है। अब इसका कुछ नहीं करना, ना हमें छानने की ज़रूरत, ना कोई और इसमें कुछ हमने स्प्रे करने की ज़रूरत। इसको हम क्या करेंगे, एक गिलास के अंदर डाल लेंगे या कोई भी दूसरा कंटेनर है उसके अंदर हम डाल लेंगे। ये फर्टिलाइज़र जैसा कि हमारा रेडी हो गया। अब मैं इसको एक गिलास के अंदर आपके सामने मैंने ये इसको डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जितना हमने फर्टिलाइज़र रेडी किया था लगभग उतना ही पानी इसके अंदर बराबर मात्रा के अंदर मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा हरी जो खाद है वो बन करके तैयार हो चुकी है। और इस हरी खाद को हम सीधे ही अपने पौधे की मिट्टी को थोड़ा थोड़ा सा खोदते हुए किसी भी अपना खुरपे की सहायता से या जो भी आपके पास औजार है उसकी सहायता से, या मिट्टी पहले से ही नरम है क्योंकि जड़ हमने उखाड़ी थी इनकी, इसी के अंदर मैंने उगाया हुआ था, तो मिट्टी मेरे गमले में पहले से ही नरम हो चुकी थी, लेकिन फिर भी मैंने इसको हल्का हल्का इस कैंची की सहायता से ही इस मिट्टी को थोड़ा सा और नरम कर दिया है। और अब हमने इसकी जड़ों के अंदर इस अपने फर्टिलाइज़र को डाल देना है। और आप देखेंगे 20 से 25 दिन के अंदर आपके पौधे के ऊपर जो ग्रोथ मैंने अभी स्टार्टिंग में वीडियो की दिखाई थी, वैसी ही ग्रोथ आपको भी अपने पौधे पर नज़र आएगी। अभी मैं इसको मैं अपडेट दूंगा कि किस प्रकार से 5 दिन के बाद, उसके 3 दिन के और बाद किस प्रकार से हमारे पौधे ने बहुत अच्छी ग्रोथ की। अपडेट के साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि इन गर्मी के सीज़न के अंदर किस प्रकार से हमने अपने पौधे की देखभाल करनी चाहिए ताकि हमारा पौधा ना मरे। तो अभी आप देख रहे हैं 5 दिन के बाद की ग्रोथ, आप देखेंगे इस पर 2 फूल खिल चुके हैं और आप देख रहे हैं शूट्स कितनी अच्छी इसके अंदर निकली हुई हैं। तो इसी प्रकार से अगले और 5 दिन के बाद की ग्रोथ मैं अभी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
और क्योंकि लगभग 10 से 15 दिन के बाद हमें फूल को काट देना होता है, तो साथ साथ में फूलों को काटता भी रहा। लेकिन 20 से 25 दिन के बाद जो जब मैंने अपने पौधे को देखा तो मेरी आंखें भी फटी की फटी रह गई, क्योंकि पौधे के ऊपर बहुत ज़्यादा फूल आ चुके थे। लगभग 15 से 20 फूल इस एक पौधे के ऊपर, छोटा सा ये गमले के अंदर मेरा पौधा लगा हुआ है, इसके ऊपर इतनी भारी मात्रा के अंदर फ्लावरिंग हो चुकी थी, और वो भी इस गर्मी के मौसम में। गर्मी के मौसम में जो दूसरी ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि हमने अपने पौधे को सेमी शेडेड एरिया के अंदर रखना चाहिए, जिससे कि हमारा पौधा बहुत ज़्यादा हीट से या डायरेक्ट सनलाइट से इसकी पत्तियां ना जलें, तो इसका भी ध्यान हमें रखना चाहिए। और सुबह और शाम दोनों समय हमें अपने पौधे को पानी देना चाहिए, लेकिन साथ ही ये ध्यान रहे कि पौधे की जड़ों के अंदर पानी खड़ा नहीं रहना चाहिए, यानी कि एक घंटा आधा घंटा इस गमले के अंदर पानी भरे भरा रहे, इस तरह से नहीं रहना चाहिए। जब हम पौधे के अंदर पानी दें, मान लो एक्सेस के अंदर ये पानी डल जाए तो उसको हमने होल्स को ओपन रखना चाहिए। और आप देख रहे हैं अभी 21 दिन के बाद की ये ग्रोथ। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching.